दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कहिए कैसे आप सब? फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त एस के यादव अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि Bihar में चुनाव चल रहा है और दूसरे दौर का भी मतदान खत्म हो चुका है और 55% वोटिंग भी हुई है, लेकिन Bihar एनडीए में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। जहां Bihar एनडीए के नेता एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं, उसी बीच खबरें आ रही हैं, ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ कि जेडीयू ने अपने एमएलसी दिनेश सिंह को पार्टी से निलंबित कर दिया है। दोस्तों, देंगे पूरी जानकारी, कारण क्या है, क्योंकि जेडीयू के जो एमएलसी हैं उनकी लड़की गायघाट से, मुजफ्फरपुर की जो गायघाट विधानसभा सीट है वहां से चुनाव लड़ रही हैं। उनका नाम है कोमल सिंह। वो लोजपा के, Chirag paswan की जो पार्टी है लोजपा, लोक जनशक्ति पार्टी, उनके ऊपर चुनाव लड़ रही हैं और दिनेश सिंह खुद जेडीयू के एमएलसी हैं। तो जेडीयू के जो एमएलसी दिनेश सिंह हैं उन पे आरोप है कि वो अपनी लड़की का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, उनको जिताने का आह्वान कर रहे हैं। खुद तो कर ही रहे हैं, साथ साथ अपने कार्यकर्ताओं को भी बोल रहे हैं कि उनके पक्ष में प्रचार करें, उनकी मदद करें और धमका भी रहे हैं। इस चीज़ को संज्ञान में लेते हुए जदयू नेतृत्व ने उनको पार्टी से निलंबित कर दिया है और 10 दिन के अंदर लिखित जवाब देने को कहा है। क्या हो रहा है दोस्तों जेडीयू में, जब Bihar में पूरा माहौल एनडीए गठबंधन जेडीयू भाजपा के खिलाफ जा रहा है, तो अंदर ही अंदर बहुत ही उठापटक चल रहा है। आने वाले समय में बहुत सारे चीज़ देखने को मिलेगा। अभी Bihar में जो लोजपा है, उनके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं Chirag paswan, वो जेडीयू को पानी का घूंट पी पी कर कोस रहे हैं और उन्होंने खुला ऐलान कर दिया है कि 10 नवंबर के बाद Bihar का मुख्यमंत्री nitish Kumar नहीं रहेंगे। और उन्होंने ये दावा किया है कि Bihar में भाजपा और लोजपा की सरकार बनेगी। इस पे अजय आलोक ने कहा है, जो जदयू के मुख्य प्रवक्ता हैं, कि क्या आप 10 नवंबर के बाद एनडीए के साथ बने रहेंगे? और उन्होंने यहाँ तक कहा कि उनको एनडीए में वापस नहीं लिया जाएगा। अगर एनडीए में वापस लेने की बात होती है तो उनका कड़ा विरोध करेंगे। यहाँ तक कि जेडीयू के कार्यकारी अध्यक्ष अशोक चौधरी जो हैं, इस बात को पूरी पुरजोर तरीके से उठा रहे हैं कि किसी भी सूरत में at any cost Chirag Paswan की एनडीए में एंट्री न हो। दोस्तों, एक बात और बताते चले कि Bihar में पूरा Bihar तेजस्वी में हो चुका है और tejaswi yadav भारी मतों से विजय होने जा रहे हैं राघोपुर से और पूरा Bihar जीतने जा रहे हैं। क्लीन स्वीप हो रहा है। कल तक अनुमान था कि 160 प्लस सीटें उनको आएगी, लेकिन अभी लग रहा है कि तीसरे फेज में जिस प्रकार से रुझान आ रहा है कि महागठबंधन को 220 प्लस सीटें आने वाली है। आप देख लीजिए कि एनडीए के क्या और कितना बुरा कंडीशन है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।